हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों यहाँ पर आज हम बात करेंगे इंडियन एयरफोर्स के अंदर दोस्तों ट्रेडमैन की वैकेंसी बोल सकते हो आप, सिविलियन ग्रुप सी की वैकेंसी बोल सकते हो। उसके बारे में काफ़ी कमेंट आ रहे थे कि उसके आप जॉब प्रोफाइल के बारे में बताइए, सैलरी क्या रहेगा, पेंशन इसके अंदर मिलती है कि नहीं मिलती है, ड्रेस मिलता है क्या मिलता है, कौन सा मिलता है, कैंटीन सुविधा, मेडिकल फैकल्टी आपकी, इसके बाद में भर्ती कब कब आती है, यानी कि हर साल आती है या फिर कितने दिन में आती है, और योग्यता क्या रहती है। तो दोस्तों नेवी ट्रेडमैन के काफ़ी वीडियो मैंने बनाए थे, तो इसी पर आपका एयरफोर्स का कमेंट आया तो मैंने ये वीडियो बनाया। तो उम्मीद चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करके ऑल पर क्लिक जरूर कर लीजिएगा आगे की अपडेट के लिए। फिलहाल के लिए दोस्तों बता दूं आपको, इंडियन एयरफोर्स की ग्रुप सी की वैकेंसी लगभग हर साल यहां पर ये वैकेंसी आती है, चाहे वो ढाई सौ, तीन सौ, पाँच सौ, छः सौ जितने पदों पर हो, पर हर साल लगभग लगभग ये वैकेंसी आती है। 2020 में नहीं आई थी, बाकी हर साल यहाँ पर ये वैकेंसी आती है। अभी अभी जस्ट थोड़े दिन पहले इसके फॉर्म भरवाए गए हैं। अब दोस्तों बता दूं इसके अंदर ट्रेडमैन और ग्रुप सी, क्योंकि इसके अंदर सैलरी भी अलग अलग रहता है, पोस्टें भी अलग अलग आती हैं। जैसे कि आपका नेवी के अंदर एक सिर्फ ट्रेडमैन की पोस्ट आती है, उसमें आपका आईटीआई मांगा जाता है, जबकि इसके अंदर अलग अलग पोस्टें आती हैं। कुक की अलग आती है, स्टोर कीपर की अलग आती है, आपकी सभी प्रकार की पोस्टें आती हैं, जिनकी योग्यता है वो भी दोस्तों अलग अलग रहती है। लगभग की योग्यता टेंथ पास रहती है पूरी, पर इसके अंदर आईटीआई नहीं मांगा जाता, ये आपको मैं बता दूं। इसके बाद में इसके जॉब प्रोफाइल पर भी हम देखेंगे और पेंशन इसके अंदर सभी की बता दूं सबके लिए। सिविलियन की दोस्तों जो भी पोस्ट होती है, चाहे वो नेवी के अंदर हो, चाहे वो एयरफोर्स के अंदर हो, चाहे आपका आर्मी के अंदर हो या फिर रेलवे के अंदर हो, सिविलियन की कोई भी पोस्ट है, बीएसएफ, आईटीबीपी, सब के अंदर, इनके अंदर दोस्तों पेंशन है, पर एक यहाँ पर अलग रूल है इसका। ये आपका एयरफोर्स के जो सोल्जर्स को या फिर आपके नेवी आर्मी के सोल्जर्स को जो मिलती है वो आपको पेंशन नहीं मिलती है इसके अंदर। इसके लिए आपका एनपीएस होता है, नेशनल पेंशन स्कीम के तहत आपका बेसिक प्लस डीए का 10% फिलहाल यहाँ पर काटा जाता है और उससे 14% सरकार की तरफ से जमा किया जाता है, यानी कि मंथली आपका बेसिक प्लस डीए का 24% खाता आपके एनपीएस, आपका पैसा है वो एनपीएस में जमा होता है। उसके बाद में वो जब आप रिटायर होते हो तो उसका 60% आपका जो भी रहेगा वो आपका मिल जाता है, बाकी 40% यहाँ पर शेयर मार्केट के थ्रू आपका पेंशन बनता है। तो वो उस टाइम में पता नहीं कितना बनता है, पर ये इस प्रकार से आपका पेंशन का पूरा प्रोसेस रहता है सिविलियन की जितनी भी पोस्टें हैं। तो पेंशन के बारे में आपका कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। अब दोस्तों बात करें हम कैंटीन की, तो कैंटीन सिविलियन को मिलती है, एयरफोर्स और नेवी दोनों के अंदर सिविलियन को कैंटीन फैसिलिटीज मिलती है, तो ये आपको टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। मेडिकल फैसिलिटी भी यहाँ पर दोस्तों मिलती है आपका, चाहे नेवी एयरफोर्स हो आर्मी हो, सिविलियन को भी मिलती है मेडिकल फैसिलिटी है वो दोस्तों। यहाँ पर आपकी जो हॉस्पिटल है एयरफोर्स के द्वारा, जो सरकारी हॉस्पिटल हैं आपके एयरफोर्स के रहते हैं बड़े बड़े हॉस्पिटल, उसमें आप इलाज करवा सकते हो और बाहर भी आपको कुछ प्रकार की छूटें हैं वो दी जाती हैं। तो मेडिकल मतलब आपका मिलता है, सिंपल सी बात में अगर हम बात करें तो। अब दोस्तों आपको आपका पोस्ट वाइज मैं बता दूं थोड़ा काम भी और हम सैलरी की भी बात कर लेते हैं।
तो ये दोस्तों इस प्रकार का नोटिफिकेशन आपका आता है direct recruitment of group C civilian की पोस्ट के अंदर हेडक्वार्टर के आधार पर यहाँ पर ये पोस्टें आती हैं। जिस प्रकार से नेवी के अंदर हेडक्वार्टर है उसी प्रकार इनका भी यहाँ पर हेडक्वार्टर के आधार पर आती है। तो इस प्रकार से आपका M T S, M T S मतलब आप मान सकते हो ट्रेडमैन की यहाँ पर ये पोस्ट है। इसके लिए दोस्तों आपका टेंथ योग्यता रहता है लगभग टाइम में, और ये आपका एक लेवल वन की पोस्ट है, यानी कि अट्ठारह हज़ार आपका बेसिक रहेगा। सबसे नीचे सेंट्रल गवर्नमेंट के नीचे जो जॉब है वो दोस्तों आपकी रहेगी। और एम टी एस का काम आपका जो ही है सहायक हेल्पर के तौर पर रहेगा, यानी कि एयरफोर्स ज़रूर नहीं आसमान के अंदर नीचे भी उनके वर्कशॉप्स रहते हैं, उनके ऑफिस रहते हैं, उन ऑफिसों में भी काम रहता है और वर्कशॉप के अंदर भी आपका काम होता है। तो वो काम यहाँ पर आपका हेल्परी के तौर पर आपसे करवाया जाता है एम टी एस के लिए। हाउस कीपिंग स्टाफ भी यहाँ पर ये रहता है आपका मैट्रिक्स लेवल का, इसमें भी आपका लगभग यही वर्क रहता है। इसके बाद मेस स्टाफ, मेस स्टाफ मतलब आपका जो खाने के लिए जो मेस होती है एयरफोर्स की, उसके अंदर यहाँ पर ये कर्मचारी काम करते हैं, तो इनका भी यहाँ पर रहता है। ड्रेस दोस्तों इनकी एक स्पेशलिस्ट ड्रेस होती है, जो एयरफोर्स के सोल्जर्स की ड्रेस होती है वो ड्रेस यहाँ पर आपको नहीं दी जाती है, ये आपका ध्यान रखना है। आपकी एक अलग से ड्रेस होती है, खाकी ड्रेस हो या फिर कोई काले कलर की ड्रेस हो, इस प्रकार की ड्रेसें होती हैं, वो आपकी जो सोल्जर्स की रहती है वो आपकी ड्रेस नहीं रहती। एलडीसी की अगर हम बात करें तो ट्वेल्थ पास और टाइपिंग चाहिए इसके अंदर, अच्छी पोस्ट है दोस्तों। यहाँ पर ये आपका लेवल टू की पोस्ट है आई थिंक आपका, हम देख लेते हैं नीचे लेवल टू की आपकी पोस्ट है क्या, नीचे यहाँ पर देख सकते हो आपका M T S, mess staff, M T S, और यहाँ पर आपका एल डी सी का कहाँ पर मेंशन किया गया है सैलरी बेसिक, हम एल डी सी यहाँ पर देख सकते हो उन्नीस हज़ार नौ सौ, यानी कि लेवल टू की यहाँ पर ये पोस्ट आपको बता दूँ उन्नीस हज़ार नौ सौ इसके अंदर आपका बेसिक रहेगा, यानी कि ये आपका, आपका जो एम टी एस और मेस स्टाफ है उससे एक स्टेप ऊपर है। और इसमें दोस्तों आपका क्लर्क का काम रहेगा, एल डी सी मतलब क्लर्क का काम रहेगा, ऑफिस में काम रहेगा। इनकी भी ड्रेस होती है पर वो सोल्जर वाली ड्रेस नहीं, सिविलियन की ही ड्रेस होती है और आप सिविल में भी जा सकते हो। आपका बात यही है बेसिकली सोल्जर वाली ड्रेस किसी को भी नहीं मिलती है सिविलियन वालों को। इसके बाद में हम नेक्स्ट पोस्ट की अगर बात करें, जैसे एलडीसी का आपका मैंने बता दिया काम आपका ऑफिशियली वर्क रहेगा। इसके बाद में आपका क्लर्क हिंदी टाइपिस्ट सेम यहाँ पर एलडीसी के तहत इसकी भी आपकी सैलरी उन्नीस हज़ार नौ सौ बेसिक रहेगा, लेवल टू की पोस्ट है, इसमें भी आपका ऑफिशियली वर्क रहेगा। स्टेनोग्राफर भी है, इसका भी सेम वर्क रहेगा एलडीसी के जैसे ही। यहाँ पे स्टेनोग्राफर का पता होगा, जिसने भी स्टेनोग्राफर कर रखा है, तैयारी करता है, वो यहाँ पर स्टेनो मतलब एक कोई सेंटेंस है उसको शॉर्ट लैंग्वेज में ट्रांसफ़र करना और शॉर्ट लैंग्वेज से उसे सेंटेंस को दोबारा से बनाना इंग्लिश के अंदर, ये इस प्रकार से रहता है स्टेनोग्राफर का काम। तो ये ऑफिशियली पूरी तरीके से रहता है। इसके बाद में स्टोर सुपरिटेंडेंट की बात करें तो स्टोर के यहाँ पर स्टोर कीपर और स्टोर, ये दोनों यहाँ पर पोस्टें अच्छी हैं, ट्वेल्थ लेवल की पोस्टें हैं। ये भी दोस्तों आपका स्टोर के बाहर आपका ड्यूटी, स्टोर को पूरा मेंटेनेंस के अंदर मतलब उसका क्या सामान है, क्या जा रहा है, क्या आ रहा है, ये सारी डिटेल्स है वो स्टोर के अंदर रहती है, तो ये स्टोर का काम रहता है। इसके बाद में आपका मैट्रिक्स लेवल की काफ़ी पोस्टें हैं आपकी, इसे ट्रेडमैन बोल सकते हो या फिर इसे कोई भी आपका जो नाम दिया गया है, जैसे वार्ड सखियालय है, कारपेंटर है, कारपेंटर का काम है आपका, वही जो कारपेंटर को पता होगा कारपेंटर की क्या कपड़ों का काम या फिर वो आपका काम रहता है कारपेंटर का। पेंटर का काम रहता है दोस्तों पेंटिंग करने का, जैसे कि वर्कशॉप है या फिर आपका ऑफिस है उसके अंदर किस प्रकार की कोई पेंटिंग करना हो तो वो चीज़ उनसे करवाई जाती है। सभी लेवल वन की पोस्ट है। लेवल टू की जो पोस्ट थी वो दोस्तों मैंने आपको बता दी, एलडीसी वगैरह की जो पोस्टें हैं, एलडीसी स्टेनोग्राफर और आपकी टाइपिस्ट की, ये आपकी लेवल टू की पोस्टें हैं। इसके बाद कुक आता है आपका और फायरमैन भी है, फायरमैन की भी पोस्ट आपकी मैट्रिक्स लेवल की है, इसमें भी आपका पेमेंट ज़्यादा होना चाहिए। देख सकते हैं मैं एक बार फायरमैन के लिए आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ, स्टोर कीपर का भी है, एलडीसी का भी है और क्लर्क टाइपिस्ट का भी उन्नीस हज़ार नौ सौ है और कुक का भी दोस्तों यहाँ पर उन्नीस हज़ार नौ सौ आपका बेसिक रहता है, यानी कि लेवल टू की ये पोस्टें हैं। इसके बाद में पेंटर की भी आपकी उन्नीस हज़ार नौ सौ, इसके अंदर I think I T I मांगते हैं पेंटर वगैरह के अंदर, तो ये आपका रहता है। स्टेनो ग्रेड सेकंड की पोस्ट जो रहती है वो यानी कि स्टेनोग्राफर की अपर लेवल की पोस्ट रहती है, इसमें लेवल फोर की चौबीस सौ ग्रेड पे के तहत पच्चीस हज़ार पाँच सौ यहाँ पर बेसिक रहता है। तो इस प्रकार की आपकी ये रहती हैं। अगर हम फायरमैन की दोस्तों बात करें तो लेवल टू की आपकी पोस्ट है, लगभग लगभग पोस्ट है यहाँ पर आपकी दोस्तों लेवल वन की है, कुछ लेवल टू की है और कुछ लेवल फोर की है। तो ये आपका रहता है वर्क दोस्तों सभी का यहाँ पर मैंने आपको बताया है, जो जो पोस्टें यहाँ पर इसके अंदर Air force में आती रहती हैं। जैसे कुक का है तो कुक का ही काम रहेगा उसका, यानी कि खाना वाना बनाना, मेस स्टाफ है उसका मेस का काम रहेगा। इसके बाद में आपका एमटीएस है उसको ऑफिशियली वर्क भी दिया जाता है, ऑफिस में भी हेल्पर का काम करवाया जाता है या फिर आपका बड़े बड़े वर्कशॉप रहते हैं उनके अंदर भी हेल्पर का काम करवाया जाता है। तो ये काम रहता है आपका Air force के अंदर ग्रुप सी सिविलियन स्टाफ का। इसके बाद में आपका जो बाकी की जो पोस्टें हैं उनके बारे में मैंने आपको बताया है, जैसे कारपेंटर पेंटर वगैरह का, इनका भी वर्क वही रहता है आपका सेम, जो यहाँ पर ये चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। तो ये वैकेंसी दोस्तों हर साल ये आपकी वैकेंसी आती है, तो आप इसका प्रिपरेशन कर सकते हो। सिविलियन का मतलब यही आपका आठ घंटे की आपकी जॉब रहेगी, दिन में आपकी जॉब रहेगी। अगर रात में आपकी जॉब रहती है तो रात नाइट अलाउंस दिया जाता है आपको। आठ घंटे से ज़्यादा आपसे काम करवाया जाता है तो आपको ओवर टाइम अलाउंस दिया जाता है, ओवर टाइम दिया जाता है, पैसे दिए जाते हैं इसके भी। और आपको क्वार्टर फैसिलिटीज़ दी जाती हैं। अगर क्वार्टर नहीं रहता है अवेलेबल तो आप बाहर भी आपको एचआरए दिया जाता है इस चीज़ के लेकर, तो वो एचआरए आपका रहता है। तो यानी कि पूरी फैसिलिटी आप फैमिली को आसानी से साथ रख सकते हो सिविलियन पोस्ट के ऊपर। मतलब एक आपका फैमिली लाइफ रहती है सिविलियन की, जबकि सोल्जर को यहाँ पर 24 घंटे ड्यूटी के अंदर रखा जाता है, कभी भी किसी भी टाइम उनको ड्यूटी दे दी जाती है, जबकि आपका एक फिक्स टाइमिंग रहता है। अगर नाइट है तो दिन में फ्री रहोगे, अगर दिन में है तो नाइट यहाँ पर फ्री रहेगा आपका। तो इस प्रकार की पोस्ट रहती है सिविलियन की, अच्छी जॉब है दोस्तों। तो जैसी और अपडेट वैकेंसी आएगी तो भी मैं आपको अपडेट कर दूंगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब, Video को शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। और धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।